नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। तो मैं लेकर के आ गई हूँ करवा चौथ स्पेशल थाली, Karwa Chauth ka khana. चलिए बना लेते हैं। यहाँ पे हम बनाएंगे खीर, पुलाव और आलू परवल की सब्जी और पूड़ियाँ। तो पहले हम बनाते हैं खीर और यहाँ पे हम लेंगे पतीले में देसी घी एक चम्मच और चावल को हमने दो घंटे भिगो करके रखा था, पानी नहीं उसमें रखा था, पानी को रिमूव कर लीजिए। अच्छे से चावल को महीन मसल लीजिए, मैंने हाथों से मसल के रखा था। अब हम इनमें भून लेंगे दो मिनट के लिए चावल को और उसमें लेंगे हम काजू और किशमिश। किशमिश को आप ध्यान दें कि जब भी यूज करते हैं खीर के लिए चाहे किसी भी चीज़ के लिए तो किशमिश को धुल दीजिए, क्योंकि किशमिश में धूल मिट्टी हो सकती है। तो अब हमारे चावल जो हैं कि भून चुके हैं, इनको ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ दो मिनट भूनना है। दो मिनट के बाद हम मिक्स करेंगे दूध। तो हमने एक लीटर का दूध का खीर बना रहे थे, उसके लिए एक मुट्ठी हमने चावल लिया था। जब हमारा एक लीटर दूध खौल करके आधा लीटर हो गया है, अच्छे से खौल गया है, तो हम मिक्स करेंगे चावल में। चीनी दूध हमने खौला के रखा है, चीनी आप अपने स्वाद अनुसार ले लीजिएगा। अब हम मिक्स करेंगे इसमें धीरे धीरे ही चावल में दूध मिक्स करेंगे, क्योंकि आई भगोने में जब हम मिक्स करेंगे दूध तो भाप बनती है, तो हाथों पे लग जाएगा, जल जाएगा, इसलिए धीरे धीरे ही मिक्स करें। अब सारे दूध को मिक्स कर लीजिए। चावल पकने तक, चावल अच्छे से मसला हुआ है, महीन है, तो जल्दी से पक जाता है। तो चावल पकने तक आपको खीर पकानी है। अगर आप दूध को बहुत अच्छे से नहीं खौलाते हो तो खीर में आप तुरंत एक बॉयल आता है, अगर आपने चावल मिक्स कर दिया तो वो खीर में टेस्ट नहीं आएगा, लगेगा जैसे दूध चावल खा रहे हो। तो देखिए यहाँ पे खीर हमारा बनके तैयार हो गया, चावल पक गया है। मिक्स करते हैं इलायची पाउडर और रखते हैं खीर को साइड में। बनाते हैं हम यहाँ पे आलू परवल की सब्जी। तो लेंगे एक कढ़ाई, कढ़ाई में मिक्स किया एक चम्मच देसी घी और देसी घी में मिक्स किया हमने एक ही चम्मच जीरा। यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे आलू और परवल और रेड हरी मिर्ची, सॉरी तो हरी मिर्ची आप अपने स्वाद अनुसार मिर्ची अपने स्वाद अनुसार लीजिए। यहाँ पे हम गैस को स्लो ही रखेंगे, हमने तेल या घी कम लिया है। अच्छे से सब्जी को ढक ढक के भून लेंगे। तो चलिए इनको हम भूनते हैं। तो ये देखिए हमारी सब्जी अच्छे से भून गई। अब हम इनमें ज़रा सा मिक्स करेंगे, थोड़ी देर के लिए भूनने के बाद मिक्स कर लेते हैं मसाले। तो मसालों में लिया है हमने यहाँ पे हल्दी एक चम्मच, रेड मिर्ची पाउडर, मिर्ची ध्यान से लें, और यहाँ पे हल्दी ले ली है एक चम्मच, धनिया पाउडर ले लिया है एक चम्मच, और हमने लिया है यहाँ पे गरम मसाला एक चम्मच। हमने नमक नहीं लिया है, अगर आप नमक खाते हो तो आप नमक ले लीजिएगा। अब हम गैस को स्लो ही रखेंगे और सब्जी को अच्छे से पका लेंगे। आलू परवल हमारे अच्छे से पक जाए तो आपको सूखी सब्जी चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पे तैयार है आलू परवल की व्रत की भुजिया वाली रेसिपी। तो यहाँ पे अब हम मिक्स करेंगे, हमें ग्रेवी चाहिए तो मिक्स करेंगे हम एक चम्मच बेसन। अब हम बेसन मिक्स करेंगे और इनको अच्छे से भूनेंगे। बेसन को भूनने तक बेसन को अच्छे से भून लीजिए। हमने कोई प्याज लहसुन नहीं मिक्स किया, ये थोड़ी सी हमारी सब्जी में ग्रेवी होती है और टेस्ट भी बढ़ा है। तो इनको अच्छे से भूनने के बाद अब हम मिक्स करेंगे एक बड़ा टमाटर कटा हुआ और टमाटर भी अच्छे से पक के सॉफ्ट हो जाए तो चलिए इनमें मिक्स कर लेते हैं टमाटर। हमारी रेसिपी, हमारे वीडियो आप लोग को ज़रा सा भी पसंद आते हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, हमारी न्यू वीडियो आप लोग तक तुरंत पहुंच जाएगी। तो देखिए बन के तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर मिक्स करेंगे, मिक्स कर लेते हैं पानी। थोड़ा सा हम लेंगे इसमें पानी और हम इनको पका लेंगे अच्छे से। तो इनको हम पका लेते हैं सब्जी को। तो थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे। मुझे ग्रेवी चाहिए अपने सब्जी में, ज़्यादा कुछ इसमें नहीं चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा ग्रेवी हमको नहीं चाहिए, मुझे थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए। जैसे कि आपने होटलों वाली सब्जी खाई होगी, थोड़ी सी गाढ़ी भी होती है, थोड़ी सी ग्रेवी भी होती है, वैसे ही हमको ग्रेवी चाहिए। तो इनमें इसको हम पाँच मिनट के लिए पका लेंगे रख के। पाँच मिनट के बाद अब हम इनको थोड़े से आलू जो है इनको तोड़ लेते हैं। अच्छी सी थिक ग्रेवी बन के तैयार हो गई है। साइड में रखते हैं अपनी सब्जी को। अब यहाँ पे पकाएंगे हम पुलाव को। तो पुलाव बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है देसी घी एक चम्मच, यहाँ पे मिक्स किया है काजू और किशमिश और दो छोटी इलायची और चार पाँच लौंग। सभी को अच्छे से भून लेंगे। तो हमने चावल को, बासमती चावल लिया है, चावल को एक घंटे के पहले ही हमने धुल के रखा है। अब उसके में पानी नहीं है, पानी उसका रिमूव कर दिया है। अब हम मिक्स कर लेंगे अपने चावल को। यहाँ पे भून लेते हैं चावल। तो देखिए यहाँ पे हमने मसालों को भी मिक्स कर देना है और अब हम इन्हें भी भून लेंगे कुछ मिनट। और अब हम जो मसाले हमने बताए, दो छोटी इलायची और लौंग चार पाँच, ये भून के तैयार हो गए हैं। अब हम मिक्स करते हैं इसमें चावल जो हमने भिगो के एक घंटे रखा था, लेकिन उसमें पानी नहीं है। इनको भी थोड़ी देर हम भूनेंगे। इसमें चावल ऐसे भूनने से ना हमारे पुलाव जो है अलग-अलग बनते हैं, खिले खिले बनते हैं, चिपचिपे नहीं बनते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने भून लिया है। अब हम मिक्स करते हैं इसमें पानी। तो ये कटोरी हमने लिया था चावल, तो यहाँ पे डेढ़ कटोरी हमने पानी लेना है। उसी कटोरी से, जिस कटोरी से आपने चावल लिया है उसी कटोरी से आपको पानी लेना है। एक कटोरी लिया है चावल तो डेढ़ कटोरी पानी ले लीजिए। अब हम इनको गैस को मतलब के कुकर को हम करते हैं बंद, मतलब लगा लेते हैं सीटी कुकर में। एक सीटी आने के बाद हम गैस को कर देंगे बंद और चलती है खोल के देखते हैं हमारा पुलाव बना कैसा है। तो ये देखिए हमारा पुलाव कितना अच्छा, भी मैं दिखाती हूँ, एक एक दाना अलग है, बिल्कुल चिपचिपा नहीं बना है, बिल्कुल खिला खिला बना है। तो एंजॉय करिए करवा चौथ की, लेकिन रुक जाइए अभी मैं यहाँ पे पूड़ियाँ थोड़ी सी तलूँगी। तो ये देखिए इनको रखते हैं साइड में। और हम पहले से आटा गूँथ लिए थे, आटे को थोड़ा सा टाइट गूँथना है और दूध से हमने गूँथा है। बहुत बार हमने आटे को बताया है कि कैसे गूँथना है, तो थोड़ा सा दूध से या तो पानी से गूँथिए, मैंने आटे को गूँथा है यहाँ पे।
दूध से। तो देखिए कितनी फूली फूली हमारी पूड़ियाँ बन के तैयार हो गई हैं। तो चलिए अब हम लगाते हैं, सारी पूड़ियों को छान लेते हैं और हम थाली लगाते हैं यहाँ पे। तो सबको हमारी तरफ से करवा चौथ की आपके पूरे परिवार को हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी करवा चौथ। तो चलिए यहाँ पे हम तैयार कर, हो गई हमारी रेसिपी। मिलती हूँ अगली रेसिपी में। Thank you so much.